ये लाइन को पढ़ोगे ना तो ये लाइन में हनुमान जी को सीधी सीधी कस्में दी जा रही है, जैसे हम आपस में बातचीत करते हैं फ्रेंडली वे में, इस प्रकार से उसको इसी वजह से बनाया गया है क्योंकि वो आपके अंदर उस प्रकार की एनर्जी को इन्वोक करेगा। हनुमान चालीसा से भी पावरफुल अगर किसी को कुछ मिल जाए तो वो उस चीज़ का फ़ायदा भी उठाएगा, या फिर हो सकता है कि वो अपने अच्छे कर्म के लिए उसका इस्तेमाल करे। और इसी वजह से ये जो चीज़ है जो मैं आज आपको बताने वाला हूँ ये इतनी पॉपुलर नहीं है, बहुत सारे लोग नहीं जानते है, बहुत पुराना और ये सबके लिए है, लेकिन काफ़ी सारे लोगों तक ये इसी वजह से नहीं पहुंचा है क्योंकि इसमें जो पावर है हनुमान जी की वो हनुमान चालीसा से भी ज़्यादा है। मैं आज आपको मेरी लाइफ का एक्सपीरियंस बताने वाला हूं और मैं आपको बता रहा हूं कि हनुमान चालीसा से भी ज़्यादा पावरफुल ये जो चीज़ है उसने मेरी कैसे मदद की। हाँ, मैं रिवील करता हूँ ये चीज़, काफ़ी सारे लोग जानते ही होंगे इसके बारे में, लेकिन मेरी बात ध्यान से सुनना, ये क्यों पावरफुल है ये भी मैं आपको बताऊँगा। तो मैं बात कर रहा हूँ हनुमान बाण की, जिसे बजरंग बाण कहा जाता है। अब ये बजरंग बाण, वजरंग बाण, जो भी आप कहना चाहते हो उसे कह सकते हो, ये है ना बहुत पावरफुल है और हनुमान चालीसा की तरह इसका बार बार पाठ नहीं किया जा सकता। आप सुबह शाम जैसे बजरंग बली की हनुमान चालीसा जो है उसका पाठ करते हैं, उस प्रकार से बजरंग बाण का पाठ नहीं कर सकते हैं। अगर आप कर भी रहे हो तो आपको आपकी मेंटालिटी को ठीक रखना होगा, आपके अंदर आपको पहले ठीक रहना होगा, क्लीन रहना है, उसके बाद इसका पाठ करना है। मैं यहाँ पर कोई ऐसी डराने वाली बात नहीं कर रहा हूँ, ये हम सभी के लिए, हम सब इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई नेगेटिव चीज़ आपकी लाइफ में नहीं होगी, कुछ नहीं होगा, लेकिन जो भी होगा ना वो बहुत ही पॉजिटिव होगा। मैं अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। मैं छोटा था ना तब से इष्ट देव मेरे हनुमान जी है, और जैसे काफ़ी सारे लोग करते हैं, छोटे बच्चे खिलौना लेके सो जाते हैं, खिलौना लेकर नहाने जाएंगे, खाना पीना सब खिलौने के साथ करते हैं। उसी प्रकार से मेरे पास हनुमान जी की एक छोटी सी प्रतिमा थी, मैं आपको फ़ोटो दिखा रहा हूँ, मुझे आज भी याद है, ऑरेंज कलर की, जो हम गाड़ियों में लटकाते रहते हैं ना, उस प्रकार की। मैं उसे स्कूल भी ले जाता था। मैं नहाने जाऊँ, मैं सोने जाऊँ, मैं अपने ही ब्लैंकेट के बाजू में एक छोटा सा हैंकरचीफ या फिर नैपकिन होगा, उसको मैं हनुमान जी का ब्लैंकेट बनाकर उनको साथ में सुलाता हूँ। खाना पीना सब मैं जो खा रहा हूँ उसमें से दो चावल, तब तो छोटे थे ना तो मुझे ये सब नहीं पता था, लेकिन मैं करता था। और तब से ही मैंने हनुमान जी को अपने जीवन में काफ़ी प्रकार से फील किया है। जैसे जैसे मेरे जीवन में गुरु आए, जैसे मैं आध्यात्मिक प्रकार से ग्रो होना स्टार्ट हुआ, तो मुझे रियलाइज़ हुआ कि वो सारी चीज़ें तो मेरे बस इमेजिनेशन में थी। मैं इमेजिन कर रहा था कि हनुमान जी मेरे साथ है, रियलिटी में हनुमान जी थे नहीं थे मुझे नहीं पता है, क्योंकि जब हम छोटे होते हैं इमेजिनेशन की चीज़ें हमें सच लगने लगती है, तो मेरे लिए वो चीज़ सच लगने लगी थी। बट जैसे जैसे मैं बड़ा हुआ, गुरु मेरे जीवन में आए, और मुझे पता चला बजरंग बाण के बारे में, और मैं आपको बता रहा हूँ बजरंग बाण ने मेरे जीवन में काफ़ी बदलाव किए हैं। बजरंग बाण एक ऐसी चीज़ है जिसने मुझे जब भी मुझे ज़रूरत पड़ी है ना किसी भी मुसीबत में, अपने सच्चे दिल से बजरंग बाण का पाठ किया है और उसने मुझे हेल्प की है मेरे जीवन में। मैं रियलिटी बता रहा हूँ, ये मेरे साथ हुआ है। ऐसा क्यों होता है ये मैं आज आप लोगों को बता देता हूँ। तो बजरंग बाण के अंदर काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं। अगर आप बजरंग बाण को देखोगे, उसकी लिरिक्स को देखोगे, तो बीच में काफ़ी सारे ऐसे वर्ड्स हैं जिसका रिपीटेड उच्चारण किया जाता है। हिम रिम रिम रिम, हन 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 हन, हनु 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 हनु, इस प्रकार से उसको बनाया गया है। इस प्रकार से उसको इसी वजह से बनाया गया है क्योंकि वो आपके अंदर उस प्रकार की एनर्जी को इन्वोक करेगा। मैं आपको वीडियो के अंत में ये भी बताऊंगा कि किस प्रकार से इसका पाठ करना है कि यह आपके लिए रिजल्ट्स आपको देगा। तो सुन के जाना, थोड़ी जल्दबाजी मत करना। कल हनुमान जी का जन्मदिन है तो हम आ, उनका ये पाठ कल कर सकते हैं अगर आप आज इसको जान लेते हैं तो। अगर आप बाद में वीडियो देख रहे हैं तो आप कभी भी कर सकते हैं इस चीज़ को। लेकिन बीच में एक पैराग्राफ आता है, वहाँ पर अगर आप देखोगे, मैं पैराग्राफ का फ़ोटो आपको दिखाता हूँ, वहाँ पर आप देखोगे ना तो ये लिखा हुआ है, आपको ये लैंग्वेज समझ में नहीं आएगी। इस प्रकार से तुलसीदास जी सारी चीज़ें लिखते थे। तो अगर आप ये लाइन को पढ़ोगे ना तो ये लाइन में हनुमान जी को सीधी सीधी कस्में दी जा रही है। जैसे हम आपस में बातचीत करते हैं फ्रेंडली वे में, तो हम कैसे तुझे तेरे माँ बाप की कसम, तुझे तेरे परिवार की कसम, ठीक है, हम ऐसा करते हैं ना। उसी प्रकार से इस हनुमान बाण के अंदर भगवान श्री राम की कसम दी जाती है और कहा जाता है कि हनुमान जी आपको मेरी मदद करनी ही होगी। उसमें हनुमान जी को बताया गया है कि आप विष्णु, महादेव, उन सबकी शक्तियां अपने अंदर रखते हैं, रुद्र की, विष्णु की, और आप हनुमान जी, मैं आपके पास आया हूँ, मुझे ना मंत्र पता है, ना तंत्र पता है, ना यंत्र पता है, मुझे नहीं आता आपकी पूजा कैसे करनी है, बट मैं आपके शरण में आया हूँ और आपको मेरी मदद करनी ही होगी, आपको आपके भगवान श्री राम की कसम। इसके अंदर इतनी पावरफुल लिरिक्स हैं। और बीच बीच में ये जो रिपीटेड मंत्रास की मैंने बात की ना, ये बीजा मंत्रस हैं जो आपके चक्र के लिए होते हैं। तो ये सारी चीज़ें मिलाकर इस हनुमान जी के बजरंग बाण का फॉर्मेशन हुआ है। बहुत खतरनाक है। अब मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे इसको करना है, प्लीज़ सुनिए। तो अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करते होंगे, मैंने अभी परसों या कल दो दिन पहले वीडियो डाली जहाँ पर मैंने आपको हनुमान जी का एक ऐसा श्लोक दिया था जिसको हनुमान चालीसा के पहले बोलने से या फिर हनुमान जी की पूजा पाठ करने से पहले अगर बोला जाए तो वो उस पूजा को, उस हनुमान चालीसा को, या फिर आप कोई भी हनुमान जी की चीज़ कर रहे हैं उसको और पावरफुल बना देता है, क्योंकि हनुमान जी को इन्वोक करता है ये मंत्र।
हर कोई पूजा पाठ सनातन धर्मों में होने से पहले इन्वोकेशन होता है। अगर आप मंत्रास देखोगे सारे, तो वो सारे मंत्र जो है तो वो मंत्र के आगे भी ओम लगा हुआ होता है। वो इसी वजह से लगा है क्योंकि ओम खुद में एक इन्वोकेशन है। अब हनुमान जी के लिए जब हम बात करें, हनुमान चालीसा, बजरंग बाण कुछ भी है, तो मैं आपको दो चीज़ें ऐसी बता रहा हूँ। आप कोई भी जो आपको ईजी लगे, जो आपको पसंद है, वो हनुमान जी की पूजा करने से पहले या फिर उनका कोई भी पाठ चालीसा वगैरह करने से पहले बोलिए। एक तो मनोजवम मारुततुल्य वेगम, ये तो आप सब जानते होंगे, यूट्यूब पर लिखना मनोजवम मारुततुल्य वेगम, ये हनुमान जी का महामंत्र है। जैसे ओम त्र्यंबकम यजामहे भगवान महादेव का है। और दूसरा जो मैं खुद इस्तेमाल करता हूँ और मुझे काफ़ी पसंद है, मुझे वैसे दोनों पसंद है और मुझे अच्छा लगता है, वो मेरी बॉडी के साथ रिजोनेट करते हैं। अगर आप मंत्र को ध्यान से ऑब्जर्व करोगे ना तो वो आपकी बॉडी और आपके चक्र के साथ रिजोनेट करेंगे। ऑब्जर्व करना उनकी वाइब्रेशंस को, टाइम लगेगा लेकिन विथ प्रैक्टिस आपको ये समझ में आएगा। दूसरा, यत्र यत्र रघुनाथ कीर्तनम तत्र तत्र कृतमास्तकांजलिम बाष्पवार परिपूर्ण लोचनम मारुतिम नमत रक्ष शांतकम, ये जो है ये इन्वोकेशंस मंत्र है, ठीक है। तो बस बजरंग बाण का आप पाठ करना चाहते हैं तो आप यूट्यूब पर लिख सकते हैं बजरंग बाण और आपको देखने को मिलेगा बजरंग बाण। और बस उसका पाठ करने से पहले एक सच्चे दिल से ये हनुमान जी का जो इन्वोकेशन मंत्र मैंने आपको दिया ये करना। एंड I promise you, मैं आपसे वादा करता हूँ कि अगर हनुमान जी आपकी मदद ना करें लॉन्ग टर्म में, शॉर्ट टर्म में भी मदद हो सकती है, लॉन्ग टर्म में भी हो सकती है, but you have to build a trust with Hanuman ji का ये जो बजरंग बाण है। और इसको बार बार मत करना पाठ। जब भी आपको लगता है ना कि जीवन में अब ज़रूरत है मुझे, then आपके पास ये टूल है जिसका नाम है बजरंग बाण। तो बस हनुमान जी को मैं, अगर मेरी बात हुई उनसे, <laughs> वैसे तो होती ही नहीं है कभी, टू बी ऑनेस्ट नहीं होती है, बट हम वो एनर्जी फील करते हैं। लेकिन मैं प्रार्थना करूँगा आप सभी लोगों के लिए कि हनुमान जी आपके पास आए और आपकी जो भी दुविधा है उसको सॉल्व करे। और बस उसी के साथ हनुमान जी को जन्मदिन की बहुत बहुत शुभकामनाएं। हनुमान जी अमर है, हमारे साथ हैं, उनकी शक्ति हमारे साथ है, तो हमें डरने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि कलयुग में आज भी हमारे बजरंगबली हमारे साथ रहते हैं। इसी के साथ विदाई लूँगा आपकी। ओम नमः शिवाय, नमस्कारम, जय श्री राम, जय बजरंगबली।